नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड पंचायत चुनाव मार्च में होने की संभावना। झारखंड में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर जितनी बेसब्री आम लोगों को है, उतना ही शासन तंत्र सुस्त दिख रहा है। कहा पहले तो जा रहा था कि 22 के जनवरी में पंचायत चुनाव होंगे और इसकी अधिसूचना दिसंबर में जारी हो जाएगी, लेकिन लगता है कि दिसंबर में अधिसूचना जारी होने अथवा जनवरी फरवरी में चुनाव होने की संभावना पर अब पूरी तरह विराम लग गया है। बता दें, झारखंड राज्य निर्वाचन आयोग का कहना है कि अब पंचायत चुनाव नए वोटर लिस्ट पर होंगे और वोटर लिस्ट का प्रकाशन 5 जनवरी 2022 को होगा। साफ है कि निर्वाचन आयोग के इस नए आदेश से गांवों की सरकार बनने में उम्मीद लगाए लोगों को अब मार्च महीने तक इंतजार करना पड़ेगा। बता दें, झारखंड पंचायत चुनाव मार्च में होने की संभावना के पीछे का एक बड़ा कारण है कि अब वोटर लिस्ट के प्रकाशन होने के बाद वार्ड स्तर पर नए वोटर लिस्ट बनेंगी। रांची सहित झारखंड के कई इलाकों में शुक्रवार से बारिश होने की संभावना जताई गई है। बता दें, मौसम विभाग के अनुसार 3 दिसंबर से लेकर 6 दिसंबर तक मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। मौसम विज्ञानी अभिषेक आनंद ने बताया कि दक्षिण अंडमान के मध्य भाग में एक निम्न दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। इसका विस्तार पश्चिम और उत्तर पश्चिम की ओर हो रहा है। इससे डिप्रेशन बना है। इसके आगे और मजबूत होकर चक्रवात में तब्दील होने की संभावना है। इसके और आगे बढ़ते हुए उत्तरी आंध्र प्रदेश के तटीय क्षेत्रों और दक्षिणी उड़ीसा के तटों पर टकराने की संभावना है। बच्चों की सीखने की क्षमता बढ़ाने को प्रशिक्षित होंगे एक लाख अठारह हज़ार पाँच सौ उनहत्तर शिक्षक। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों में सीखने की क्षमता बढ़ाने तथा उनमें उनके ग्रेड के अनुसार ही संख्या ज्ञान विकसित करने के लिए राज्य के एक लाख अठारह हज़ार पाँच सौ उनहत्तर शिक्षकों को प्रशिक्षित किया जाएगा। बता दें, भारत सरकार द्वारा समग्र शिक्षा अभियान के तहत शुरू किए गए बुनियादी साक्षरता एवं संख्या ज्ञान के तहत यह कवायद की जा रही है। प्राथमिक एवं उच्च माध्यमिक कक्षाओं में अध्यापन करने वाले शिक्षकों के क्षमता वर्धन को सुनिश्चित करने के उद्देश्य से निष्ठा तीन प्रशिक्षण कार्यक्रम दीक्षा पोर्टल पर ऑनलाइन शुरू किया गया है, जिसमें शिक्षक निर्धारित प्रशिक्षण स्थल पर शामिल होंगे। पशु आहार के लिए रोज सौ रुपये देगी सरकार, लावारिस पशुओं का होगा रेस्क्यू। राज्य सरकार ने पशुओं की देखभाल एवं उनके संरक्षण को लेकर बड़ा फैसला लेते हुए राज्य की गौशालाओं में पशुओं के आहार के लिए सौ रुपये प्रति पशु प्रतिदिन देने का निर्णय लिया है। बता दें, पहले यह राशि पचास रुपये प्रति पशु प्रतिदिन छः महीने तक के लिए ही दी जाती थी।
राज्य सरकार ने राशि में वृद्धि करते हुए अब इसे एक वर्ष के लिए कर दिया है। यह जानकारी कृषि मंत्री बादल ने बुधवार को नेपाल हाउस में आयोजित राज्य जीव जंतु कल्याण बोर्ड की बैठक में दी। उन्होंने कहा कि राज्य की गौशालाओं को और अधिक सुदृढ़ किया जाएगा। अर्जुन मुंडा को खेल मंत्रालय ने बनाया मिशन ओलंपिक सेल का सदस्य। दिग्गज फुटबॉल खिलाड़ी बाइचुंग भूटिया और लंबी कूद की star athlete Anju Bobby George उन सात पूर्व खिलाड़ियों में शामिल हैं जिन्होंने 2024 पेरिस ओलंपिक को देखते हुए गुरुवार को मिशन ओलंपिक सेल में शामिल किया गया। बता दें, भारत की नज़रें टोक्यो ओलंपिक की सफलता को आगे बढ़ाते हुए पेरिस 2024 में बेहतर प्रदर्शन करने पर टिकी है। एमओसी खेल मंत्रालय की पहल टारगेट ओलंपिक पोडियम योजना के जरिए भारत की ओलंपिक तैयारियों को आगे बढ़ाता है। चक्रवाती तूफान जवाद को लेकर उनचास ट्रेनें रद्द। रेलवे ने चक्रवाती तूफान जवाद के मद्देनजर झारखंड और उड़ीसा के रेलवे इलाकों को रेड अलर्ट जारी कर दिया है। तूफान को लेकर दक्षिण पूर्व रेलवे ने बुधवार को चक्रधरपुर रेल मंडल के झारखंड और उड़ीसा इलाकों के सीमावर्ती स्टेशनों में अधिक क्षति होने की संभावना जताते हुए हाई अलर्ट जारी कर दिया है। दुमका में जल्द शुरू होगी कमर्शियल पायलट की ट्रेनिंग। झारखंड की उप राजधानी दुमका में संचालित झारखंड फ्लाइंग इंस्टीट्यूट में अब तक ग्लाइडर फ्लाइंग की ट्रेनिंग चल रही थी, लेकिन वह दिन दूर नहीं जब यहां कमर्शियल पायलट की ट्रेनिंग शुरू हो जाएगी। बता दें, इसकी पहल नागर विमानन विभाग झारखंड सरकार ने शुरू कर दी है। विभाग के डायरेक्टर कैप्टन एसपी सिन्हा ने कार्य योजना बनाई है। इसके लिए एक नया ग्लाइडर दुमका लाया जाएगा। इधर धनबाद और गिरिडीह जिले में भी ग्लाइडर फ्लाइंग की ट्रेनिंग शुरू करा दी जाएगी। बता दें, दुमका से इसके लिए एक ग्लाइडर धनबाद भेजे जाने की तैयारी है। विधानसभा का शीतकालीन सत्र 16 दिसंबर से। झारखंड विधानसभा का शीतकालीन सत्र 16 दिसंबर से आरंभ होगा। राज्यपाल रमेश बैस ने गुरुवार को इसकी स्वीकृति प्रदान की। इसके बाद शीतकालीन सत्र की आधिकारिक अधिसूचना जारी की गई। सत्र 22 दिसंबर तक चलेगा। इस दौरान पाँच दिनों तक सत्र की कार्रवाई होगी। बता दें, सत्र के दौरान 17 दिसंबर को वित्तीय वर्ष 2021-22 का दूसरा अनुपूरक बजट पेश किया जाएगा। जमशेदपुर में कोरोना से एक और मासूम की मौत, तीसरे बच्चे की मौत से हड़कंप। कोरोना के कारण जमशेदपुर में बागबेड़ा कॉलोनी निवासी एक वर्षीय बच्ची की गुरुवार को महर्षि अस्पताल में मौत हो गई। बता दें, बच्ची को परिजनों ने सुबह में सांस लेने में दिक्कत के कारण अस्पताल में भर्ती कराया था, जहां बच्ची ने दम तोड़ दिया।
बता दें, सर्विस लाइन्स टीम के अनुसार सांस लेने की दिक्कत के साथ बच्ची एनीमिक थी। जिले में बच्चे की मौत की यह तीसरी घटना है। बता दें, मोहल्ले में सर्वे होगा। बच्ची की मौत की सूचना से जिला स्वास्थ्य विभाग और सर्विस लाइन टीम में हड़कंप मच गया है। शुक्रवार को प्रखंड कार्यालय कर्मचारियों की मदद से service lines team Bagbera colony में सर्वे अभियान चलाएगी ताकि बच्ची व परिजनों के संपर्क में रहने वाले अन्य लोगों की भी सैंपल लेकर कोरोना जांच कराई जा सके। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या अंठानवे है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख दो हज़ार तीन सौ चौंतीस है। हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड में दसवीं से लेकर स्नातक के लिए नौकरी। सरकारी नौकरी की तैयारी में लगे अभ्यर्थियों के पास हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड में आवेदन करने का सुनहरा मौका है। बता दें, हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड ने असिस्टेंट मैनेजर सहित विभिन्न पदों पर भर्तियाँ निकाली है। खास बात यह है कि इन पदों पर भर्ती के लिए अभ्यर्थियों का चयन बिना किसी परीक्षा लिए सीधे इंटरव्यू के जरिए किया जाएगा। बता दें, कुल खाली पदों की संख्या पचास है। हजारीबाग में कस्तूरबा स्कूल संगम का आयोजन सात दिसंबर को पाँच हजार छात्राएँ होंगी शामिल। सभी दस कस्तूरबा गांधी एवं छह झारखंड आवासीय बालिका विद्यालय की लगभग पाँच हजार छात्राएँ सात दिसंबर को हजारीबाग में जुटेंगी। बता दें, शिक्षण प्रशिक्षण महाविद्यालय प्रांगण में कस्तूरबा संगम मनाया जाएगा। इसकी तैयारी हजारीबाग झारखंड शिक्षा परियोजना कार्यालय ने की है। इससे पहले चार दिसंबर को अपने अपने स्कूल में कस्तूरबा संगम मनाया जाएगा। रांची सदर अस्पताल में पिछले सात माह में जन्मे उनतीस प्रतिशत बच्चे अंडरवेट। रांची सदर अस्पताल में इस वर्ष अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक बत्तीस सौ तिहत्तर डिलीवरी कराई गई। इसमें बत्तीस सौ सड़सठ नवजातों का जन्म हुआ। बता दें, सदर अस्पताल की ओर से दिए गए आंकड़े के मुताबिक इनमें से नौ सौ अड़तालीस बच्चों का वजन अढ़ाई किलो से कम रहा, यानी जन्म के समय औसत रूप से जो वजन रहना चाहिए था उससे कम रहा। बता दें, दूसरे शब्दों में कहे तो इसमें उनतीस प्रतिशत नवजात अंडरवेट रहे। प्लेटफॉर्म टिकट की कीमत घटकर पुनः दस रुपये। कोरोना के घटते संक्रमण को देखते हुए करीब एक साल बाद प्लेटफॉर्म टिकट की कीमत तीस रुपये से घटकर दस रुपये कर दी गई है। बता दें, प्लेटफॉर्म टिकट की कीमत घटने से परिजनों को छोड़ने स्टेशन आने वाले लोग काफ़ी राहत महसूस कर रहे हैं। बता दें, रांची रेल डिवीजन के सभी स्टेशनों के प्लेटफॉर्म टिकट की बढ़ी कीमतों को वापस ले लिया गया है। तैंतीस लाख बच्चों के खाते में जाएगी राशि, सभी जिलों को भेजे गए दो सौ इक्यावन करोड़। राज्य के सरकारी व सहायता प्राप्त स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा एक से आठ के तैंतीस लाख बच्चों के खाते में छः सौ छियासठ से नौ सौ अंठानवे रुपये हस्तांतरित किए जाएंगे। यह राशि प्रधानमंत्री पोषण योजना के तहत कुकिंग कॉस्ट के रूप में दी जाएगी।
बता दें, झारखंड मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने 33 लाख बच्चों के खाते में डीबीटी से राशि हस्तांतरित करने के लिए बुधवार को दो सौ इक्यावन करोड़ रुपए सभी जिलों को आवंटित कर दिए हैं। पाँच दिसंबर से महँगा होगा रांची जमशेदपुर का सफर। रांची टाटा राष्ट्रीय राजमार्ग 33 के बुड्डू स्थित टोल प्लाजा से 5 दिसंबर से राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण टोल टैक्स की वसूली करेगा। बता दें, राजमार्ग के रायडीह, तमाड़, भोयाडीह आदि जगहों पर फ्लाई ओवर निर्माण का काम पूरा नहीं हो सका है। कई जगहों के ग्रामीण रैयतों को राजमार्ग के फोर लेन निर्माण के लिए अर्जित जमीन का भू अर्जन विभाग से मुआवजा भी नहीं मिल पाया। वहीं लोग मुआवजा राशि के लिए विभाग की दौड़ लगा रहे हैं। इधर टोल वसूली शुरू होने से रांची टाटा राजमार्ग में सफर करना महँगा हो जाएगा। स्वास्थ्य पर कम खर्च कर रहा झारखंड। राज्य सरकार अपने कुल खर्च में चार पॉइंट सात प्रतिशत राशि स्वास्थ्य पर खर्च करती है, जबकि पूरे देश में सरकार द्वारा किए जाने वाले खर्च में पाँच पॉइंट एक दो प्रतिशत राशि स्वास्थ्य पर खर्च होती है। इस तरह इस मामले में झारखंड राष्ट्रीय औसत से पीछे है। बता दें, केंद्र सरकार ने national health system resource centre द्वारा जारी नेशनल हेल्थ अकाउंट की रिपोर्ट में यह बात सामने आई है। पिछले दिनों यह नेशनल हेल्थ अकाउंट की रिपोर्ट वर्ष 2017-18 में स्वास्थ्य पर खर्च हुई राशि के आधार पर जारी की गई है। हमर अपन बजट ऐप लॉन्च। झारखंड के आम बजट में यहाँ के लोगों के सुझाव अहम होंगे और इसको लेकर सबके विचार मांगे गए हैं। बता दें, पोर्टल पर आम जनता अपने सुझाव सीधे सरकार को भेज सकेगी। मुख्यमंत्री के आवासीय कार्यालय में इसको लेकर एक ऐप का लोकार्पण भी किया गया है। पोर्टल और ऐप के जरिए राज्य की आम जनता 2022-23 के बजट हेतु अपना सुझाव साझा कर सकेंगी। बता दें, राज्य सरकार ने इसके लिए व्यवस्था बनाई है कि सभी को सबसे पहले हमर अपन बजट पोर्टल पर स्वयं को पंजीकृत करना होगा। मुख्य पृष्ठ पर दिए गए स्थान पर अपना मोबाइल नंबर, ईमेल भरने के बाद ओटीपी जनरेट करने के लिए क्लिक करना होगा। धनबाद जज मौत मामला। धनबाद के जिला एवं सत्र न्यायाधीश उत्तम आनंद की मौत मामले की जांच कर रही दिल्ली सीबीआई की टीम ऑटो चालक लखन वर्मा और उसके सहयोगी राहुल वर्मा का फिर नार्को एनालिसिस कराएगी। बता दें, नार्को के साथ साथ अन्य टेस्ट भी फिर से कराए जाएँगे। सीबीआई ने जिला एवं सत्र न्यायाधीश तृतीय सह सीबीआई के विशेष न्यायाधीश रजनीकांत पाठक की अदालत को आवेदन देकर न्यायिक हिरासत में रखकर आरोपियों का directorate of forensic science Gandhinagar Gujarat स्थित लैब में टेस्ट कराने की अनुमति मांगी थी।
मनरेगा मजदूरों का बनेगा वन अधिकार पट्टा। राज्य के मनरेगा मजदूर वन भूमि में भी काम कर सकेंगे। इसके लिए मनरेगा मजदूरों का वन अधिकार पट्टा बनेगा। बता दें, पट्टा के आधार पर उन्हें मनरेगा का काम मिल सकेगा। इसके लिए उन्हें अन्य क्षेत्र में मिलने वाली मजदूरी से भी ज़्यादा राशि मिलेगी। इसके लिए ग्रामीण विकास विभाग ने निर्देश दे दिया है। बता दें, वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग की ओर से मांगे गए सुझाव पर ग्रामीण विकास विभाग के सचिव डॉक्टर मनीष रंजन ने वन विभाग से वृक्षारोपण का काम मनरेगा के माध्यम से कराने को कहा है। आत्मसमर्पित उग्रवादियों के साथ ग्रामीण एसपी ने की बैठक। रांची पुलिस ने आत्मसमर्पित उग्रवादियों और उनके परिजनों के साथ बैठक की। ग्रामीण एसपी की अध्यक्षता में हुई बैठक में 18 आत्मसमर्पित उग्रवादी शामिल हुए। बैठक में उग्रवादियों ने योजना नई दिशा के तहत मिल रही योजनाओं के लाभ के बारे में जानकारी दी। बता दें, बैठक के दौरान उग्रवादियों ने बच्चों की पढ़ाई, वकील का खर्च, जीवन बीमा, सरकारी नौकरी, एसपीओ में नियुक्ति के साथ ज़्यादातर लोगों के द्वारा आवंटित जमीन को कब्जा दिलाने के संबंध में मांग रखी गई। ग्रामीण एसपी ने उनकी मांगों को जल्द पूरा करने का आश्वासन दिया। चक्रवाती तूफान का असर आज दोपहर से चार दिनों तक। झारखंड में चक्रवाती तूफान जवाद का आने वाले चार दिनों तक विभिन्न इलाकों में असर दिखेगा। बता दें, आरंभिक प्रभाव के तौर पर शुक्रवार को दोपहर बाद से राज्य के दक्षिणी भाग में पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां समेत आसपास के इलाके में कहीं कहीं पर हल्के दर्ज की बारिश होगी। वहीं चार और पाँच दिसंबर को राज्य के दक्षिणी, उत्तर पूर्वी और मध्य भाग के रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा, देवघर, धनबाद, गिरिडीह, दुमका, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज के कई स्थान पर बारिश होगी। वहीं छह दिसंबर को उत्तर पूर्वी भाग में हल्के दर्ज की बारिश की संभावना है। तीन दिवसीय रग्बी कैंप शुक्रवार से 80 खिलाड़ी लेंगे भाग। झारखंड रग्बी फुटबॉल एसोसिएशन के तत्वावधान में तीन से पाँच दिसंबर तक खूंटी में तीन दिवसीय रग्बी कैंप का आयोजन किया जाएगा। बता दें, शिविर में विभिन्न जिलों के चयनित खिलाड़ी भाग लेंगे। सीएम की पहल पर आंध्र प्रदेश में बंधक बने चाईबासा के 16 मजदूर की रिहाई। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पहल पर आंध्र प्रदेश के आइस आइसलैंड में बंधक बनाए गए चाईबासा के 16 मजदूरों की सकुशल रिहाई हुई है। इस रिहाई के बाद सभी मजदूरों की घर वापसी हो रही है। इसके लिए मजदूरों ने सीएम के प्रति आभार जताया है। बताया गया कि चाईबासा के मजदूरों को काम के बहाने आंध्र प्रदेश के आइस आइसलैंड ले जाया गया। यहां पहुंचने पर इन मजदूरों से जबरन काम लेते हुए उन्हें बंधक बना लिया था। इसकी जानकारी सीएम हेमंत सोरेन को मिली। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.